नमस्कार दोस्तों, टुडे ट्रेंडिंग न्यूज़ पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। वायरल वीडियोस और ट्रेंडिंग न्यूज़ से संबंधित अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल और बेल आइकन को दबाइए मोर अपडेट्स पाने के लिए।
दोस्तों आज की जानकारी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखें, अन्यथा आप ऐसी जानकारी से वंचित रह जाएंगे। यह जानकारी है खेतों या फिर प्लाटों की माप लेने के बारे में। दोस्तों क्या होता है, किसी भी इंसान को अगर अपने खेत का माप लेना होता है या फिर किसी भी प्लाट का माप लेना होता है तो उसे बुलाना पड़ता है पटवारी के लिए। वह पटवारी आता है, खेत मापता है, उसके बाद आपको खेत का माप देता है। आपको यह भी पता नहीं होता इसने पूरा पूरा सही बताया है, और पटवारी इस काम के लिए मोटी रकम भी आपसे ले लेता है। तो आपको मैं आप जिस ऐप का बताने वाला हूं, इस ऐप के द्वारा आप अपने मोबाइल से ही अपना खेत माप सकते हैं और बिना किसी दिक्कत के आप सही सही खेत का एरिया पता कर सकते हैं। और दोस्तों इस ऐप की एक ख़ास बात और है, इस ऐप के लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे ही डाउनलोड कीजिएगा और घर से ही अपने खेत को माप लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, यह तो ऐप की बात हो गई। तो अब हम ऐप का ट्यूटोरियल देखते हैं और चेक करते हैं ऐप में क्या और कैसे करना है। तो वीडियो को देखते रहें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और ऐसी जानकारियाँ चाहते हैं तो नीचे रेड बटन होगा, उस पर क्लिक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और वीडियो अगर आपको पसंद आ रही हो तो लाइक कर दीजिए। तो चलिए, इसके लिए हमें सबसे पहले ओपन करना होता है हमारा प्ले स्टोर। जैसे कि प्ले स्टोर में आप देख सकते हैं, मैंने पहले से ही ऐप निकाला हुआ है। आप इस ऐप को निकालने के लिए यहाँ पे सर्च कीजिएगा GPS area. आप इतना ये सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ ऐप खुलेंगे। तो आप देख सकते हैं थर्ड नंबर पर यह खेत जैसा एक नक्शा बना हुआ है। हमें यह ऐप इंस्टॉल करना है तो हम इसको क्लिक कर देंगे। मैंने इस ऐप को पहले से ही इंस्टॉल कर लिया है, तो मैं इसे ओपन करूँगा। इसे ओपन करने के बाद दोस्तों इस तरह से एक पेज ओपन हो जाता है। और दोस्तों ऐप की खासियत यह है कि आपके लिए कुछ भी सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, यह आपकी लोकेशन खुद ही ट्रेस कर लेगा। दोस्तों ऐप का पेज इस तरह से खुलेगा और जैसे ही ऐसा खुलता है तो आपकी लोकेशन सर्च हो जाएगी। अब इसके बाद अपना खेत नापने के लिए आप अपने खेत पर जूम कर लीजिए। जैसे कि मुझे अपना यह खेत नापना है तो मैं इस पर जूम कर लेता हूँ थोड़ा सा। और जूम करने के बाद आप सबसे ऊपर देखेंगे तो सर्च के बाजू में आपको यह एक खिड़की जैसा निशान बना दिख रहा है, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करेंगे तो यह ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ से एरिया पर क्लिक कर दीजिए जो कि सबसे नीचे है। दोस्तों जैसे ही एरिया पर क्लिक करते हैं तो नीचे एक जो प्लस वाला ऑप्शन है, हमें इसको भी क्लिक करना होता है। तो प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, डिस्टेंस और एरिया। तो हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं एरिया। आप एरिया सेलेक्ट करने के बाद ऐसी ऐड आपको हमेशा से शो होगी, तो आप इसको इंस्टॉल मत कीजिएगा, इसको क्लोज कर दीजिएगा।
अब क्लोज करने के बाद आप अपने खेत के कॉर्नर पर यानी कि खेत के चारों ओर क्लिक कीजिए, एक लाइन में क्लिक कीजिए। जैसे कि सबसे पहले एक कॉर्नर पर क्लिक करता हूँ मैं, ऐसे एक क्लिक किया तो वहाँ पर एक पॉइंट लग गया। अब फिर थोड़ा दूर क्लिक किया तो यहाँ एक पॉइंट लग गया, फिर थोड़ा और दूर यहाँ पे लग गया। तो दोस्तों इस तरह से हमें पूरा खेत फिल करना होता है। खेत के जो कॉर्नर होते हैं उन पर क्लिक करके आप इसको और जूम करके बिल्कुल करेक्ट लगा सकते हैं। जैसे कि मैंने तो अभी जूम किया ही नहीं है, आप जूम कर लीजिएगा तो आपका बिल्कुल ही करेक्ट लग जाएगा। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं खेत का एरिया जो आ गया है वह है 2 एकड़, 2.05 एकड़। आप इसको हेक्टेयर में भी देख सकते हैं, स्क्वायर मीटर, आपको जो कुछ भी देखना हो उस एरिया में देख सकते हैं। और दोस्तों ऐप की खास बात यही है कि यह बिल्कुल कंफर्म एवं परफेक्ट मेजरमेंट देता है कि आपके खेत का एरिया कितना है, कुछ भी गलत नहीं बताता है। आप खुद से भी चेक करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यह ऐप बिल्कुल सच बताता है। और दोस्तों बहुत से लोग इस ऐप का यूज भी करते हैं, जो खेत काटने के लिए हार्वेस्टर लेकर आते हैं वह सब इसी ऐप का यूज करते हैं खेत मापने के लिए। तो दोस्तों आप भी कीजिए और आज ही अपना खेत और प्लाट नापिए। और दोस्तों वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट में ज़रूर बताएं, और पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नई नई जानकारियाँ इसी तरह मिलती रहें। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के।